गर्मियाँ शुरू होते ही ना तरह तरह की समस्याएं भी शुरू होने लगती हैं। गर्मी की वजह से ना बच्चे हों या बड़े सभी बेहाल हो जाते हैं। धूप से आने के बाद ना गर्मी की वजह से एकदम बुरा हाल हो जाता है, बहुत ज़्यादा वीकनेस लगती है, डिहाइड्रेशन जैसी समस्याएं होने लगती हैं। तो इससे राहत पाने के लिए, इसी समस्या को दूर करने के लिए आज मैं नींबू की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 10 से 12 नींबू ले लिए हैं। मैं क्वांटिटी नहीं बता सकती कि कितना नींबू चाहिए, 10 से 12 अभी फ़िलहाल मैंने एकदम ताज़े नींबू लिए हैं, रस वाले नींबू हैं। इस तरीके से हमें नींबू का चुनाव करना है। एकदम रस वाले नींबू पीले कलर के होते हैं ना, वैसा नींबू हमें लेना है। अच्छी तरीके से इसे मसल मसल के धो लेना है 3-4 पानी से, ताकि इसका जो भी धूल वगैरह इसके ऊपर लगा रहे ना वो निकल जाए। तो अच्छी तरीके से मैंने नींबू को धो लिया है। तो आज मैं ना आम के आम गुठलियों के दाम वाली रेसिपी लेकर आई हूँ। नींबू के रस का तो हम यूज़ करेंगे ही करेंगे, नींबू के छिलके को भी हमें बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, उसका भी हम यूज़ कर लेंगे। तो वीडियो को इसके लिए ना आपको एंड तक देखना होगा, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और ये जो रेसिपी है ना बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, आपके बहुत काम आने वाली है। तो आप देख सकते हैं नींबू के साइड वाले पार्ट को कट कर लेना है और इसके दो टुकड़े कर लेने हैं। इसी तरीके से हम सारे नींबुओं को कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए, यूज़फुल लगे ना, तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो इधर मैंने सारे नींबू को दो टुकड़े कर लिए हैं। नींबू का छिलका फ़िलहाल हटा देते हैं, छिलके का हमें कोई यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी कटोरी ले लिया है। नींबू का रस निकालने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। एक तो ये है, छन्नी में भी आप नींबू का रस इस तरीके से निकाल सकते हैं ताकि बीज वगैरह अलग हो जाएं, और यहाँ पे स्क्वीजर मैंने लिया है, उससे भी आप बहुत ही आसानी से नींबू का रस निकाल सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें से पूरा रस भी नहीं निकला है, तो कोई भी टेंशन की बात नहीं है फ्रेंड्स। मैं आगे वीडियो में बताऊंगी कि मैंने पूरी तरीके से इसका रस क्यों नहीं निचोड़ा है। तो जितना ज़्यादा इसमें नींबू का रस लगे ना, उतना हमें निकाल लेना है। अच्छी तरीके से निचोड़ निचोड़ कर एक कटोरी भर के हमें नींबू का रस निकालना है। अगर आपके पास स्क्वीजर नहीं है तो आप छन्नी से भी बहुत ही आसानी से नींबू का रस निकाल सकते हैं। तो इसमें बिल्कुल भी पल्प और इसकी जो बीज है ना नहीं जाएंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कुछ ना नींबू बच ही गए हैं जिसका मैंने रस नहीं निकाला है। और ये देखिए एक कटोरी से थोड़ा सा कम है ये। तो इतना ही नींबू का रस हमें चाहिए। तो इधर नींबू का रस तैयार हो गया है और ये जो नींबू के छिलके हैं ना, इसका हम बाद में यूज करेंगे, तो फिलहाल अभी रखते हैं साइड में। और ये जो नींबू का रस है एक बड़ी सी थाली में हमें निकाल लेना है। एक कटोरी भर के मैंने नींबू का रस लिया है, एक कटोरी से थोड़ा सा कम है ये। तो इस तरीके से एक बार फिर से हम छान लेंगे छन्नी में, ताकि जो भी इसमें बीज वगैरह और इसके जो पल्प है ना वो ना आए। तो चम्मच की हेल्प से अच्छी तरीके से मैश करके नींबू के पल्प में से सारा रस निकाल लेंगे। तो यहाँ पे उसी कटोरी का इस्तेमाल करना है जिसमें मैंने नींबू का रस लिया था। तो एक कटोरी से कम नींबू का रस था ना, उतना ही हमें नाप कर ढाई कटोरी चीनी लेना है। एकदम परफेक्ट मीठा बनकर तैयार होगा। वैसे मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ढाई कटोरी चीनी डाल दिया है। एक कटोरी से थोड़ा सा कम ही लेना है, इस हिसाब से आपको चीनी लेना है। तो बाकी बचे चीनी को भी कटोरी में से निकाल लेते हैं, कुछ भी क्यों वेस्ट करना। और अच्छी तरीके से इसे हमें मिला लेना है। बढ़िया से नींबू के रस और चीनी को मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये बढ़िया से मिक्स हो गया है। ये जो चीनी का घोल है ना, देखने में कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो अब क्या करना है ना कि चार थाली मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। तो जितनी थाली आप लें इस तरीके से चौड़ी होनी चाहिए। तो इसमें हम कम से कम चार से पाँच बड़े चम्मच जितना ये घोल डालेंगे। जो नींबू और चीनी का घोल हमने बनाया था ना, वो डाल देते हैं। और इस तरीके से हमें थाली के ऊपर फैला लेना है। आप देख सकते हैं बहुत ही मोटा लेयर नहीं लेना है, एकदम पतला लेयर रखना है, इस तरीके का होना चाहिए। तो बाकी बचे थालियों में भी इसी तरीके से हम नींबू के घोल को फैला लेंगे। और ये जो लास्ट वाली थाली है ना जिसमें हमने घोल कर रखा था, उसमें भी मैंने इसी तरीके से फैला लिया है। तो मुझे चार थालियाँ लगी हैं नींबू और चीनी का घोल फैलाने में। इसे सूखने के लिए रखने से पहले ना चलिए हम देख लेते हैं नींबू के छिलकों का हमें क्या करना है। तो इस तरीके से थालियों के ऊपर ये जो छिलके हैं ना नींबू के, उसे फैला देना है ताकि इसमें जो थोड़ा बहुत पानी है ना वो अच्छी तरीके से सूख जाए। तो एक ही बार में हमारा सारा काम आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से थालियों के ऊपर मैंने ये नींबू के छिलके को फैला दिया है। थोड़े बहुत जो ऊपर बीज दिख रहे हैं ना, उसे हमें निकाल लेना है। तो चलिए अब हम इसे रख देते हैं पंखे की हवा के नीचे। और जो हमने नींबू का रस और चीनी का घोल फैलाया था ना थाली के ऊपर, उसे भी रख देना है। तो इस तरीके से पंखे की हवा के नीचे हमें सुखाना है। लगभग डेढ़ से दो दिन लगेंगे इसे सूखने में। और ये जो नींबू के छिलके हैं ना, ये तीन चार घंटे में अच्छी तरीके से सूख जाएंगे पंखे की हवा के नीचे ही। और एक बात का आपको ध्यान देना है, इसे बिल्कुल भी धूप में नहीं रखना है, नहीं तो ये सूखने के बजाय ना एकदम लिक्विड हो जाएगा, चीनी एकदम मेल्ट हो जाएगी। इस बात का आपको खास ध्यान देना है। तो एक दिन बाद मैं आपको इसे दिखा रही हूँ। ये देखिए, छूने से एक बिल्कुल भी इसमें कुछ भी लग नहीं रहा हाथ में, यानी कि बढ़िया से ये सूख गया है। तो एक बार इसे हम इस तरीके से खुरच देंगे। सूखा है लेकिन इतना भी नहीं सूखा है कि आगे हम इसकी रेसिपी बना सकें जो हम आपके लिए बनाने वाले हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम आसानी से साइड में इस तरीके से हम खुरचेंगे ना तो बढ़िया से ये निकल जाएगा। अगर बीच से आप खुरचना शुरू करेंगे ना तो बिल्कुल भी निकलेगा नहीं, बहुत ही हार्ड हो जाता है।
तो इस तरीके से मैंने देखिए इसे खुरच खुरच कर एकदम इक्वली कर लिया है, बराबर कर लेना है ताकि ये जल्दी से सूख सके। तो सारी थालियों को इसी तरीके से हमें खुरच खुरच के बिल्कुल ही फैला लेना है, एकदम अलग अलग ही फैलाना है जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। इस तरीके से क्या होगा ना फ्रेंड्स कि पंखे की हवा के नीचे रखेंगे ना तो बहुत ही जल्दी सूख कर तैयार हो जाएगा। तो कम से कम एक से डेढ़ दिन लगे हैं सूखने में और बढ़िया से ये सूख कर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं पंखे की हवा के नीचे मैंने इसे रख दिया था और कितना बढ़िया से ये सूख कर तैयार हो गया है। बिल्कुल इस तरीके से छूने पर ना एकदम लगेगा कि स्टोन है, उस तरीके से देखने में लगेगा। बढ़िया से ये सूख कर नींबू का रस और चीनी तैयार हो गया है। अब इन सबको खुरच खुरच के एक ही थाली में निकाल लेना है। तो चार थाली है ना, चारों थाली का एक ही थाली में हम खुरच कर निकाल लेंगे। इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा काम आसान हो जाएगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी टाइम नहीं लग रहा है, लेकिन हो सकता है ना फ्रेंड्स कि दो दिन भी लग जाए इसे सूखने में, तो आप बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं, आराम से सुखाइएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मेरा तो डेढ़ दिन में सूख कर तैयार हो गया ये जो चीनी और नींबू का मिक्सचर बना के रखा था। और इस तरीके से सारी थालियों का मैंने खुरच खुरच कर निकाल लिया है एक ही थाली में। फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो चलिए अब हम इसे पीस लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ग्राइंडिंग जार लिया है और दो पार्ट में इसे पीसना है, एक बार में हमें नहीं पीसना है, एकदम फाइन पाउडर पीस कर तैयार करना है। इस बात का आपको ध्यान देना है। आप चाहें ना फ्रेंड्स तो इसे एक बार में ही पीस सकते हैं, लेकिन मैं दो बार में इसे पीस रही हूँ। इससे क्या होगा ना कि बहुत ही बारीक पीस कर तैयार होगा। एक साथ पीस देंगे ना तो ऊपर नीचे वाला ना थोड़ा सा दरदरा सा रह जाता है। तो इस तरीके का आप देख सकते हैं पाउडर हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो इसे एक बड़े बाउल में हम निकाल लेते हैं। तो बढ़िया सा हमारे ये नींबू का पाउडर बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा काम आपका आसान हो जाएगा इस तरीके से अगर आप नींबू का पाउडर बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसी तरीके से हम सारा पाउडर पीसकर तैयार कर लेते हैं। गर्मियों की ये खास रेसिपी है फ्रेंड्स, वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा अगर आप यहाँ तक देख चुके हैं तो। बहुत ही आपके काम आने वाली है। गर्मी के मौसम में ना थक हार के आने पर घर पे अगर कुछ ठंडा ठंडा पीने को मिल जाए ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, एकदम रिफ़्रेशिंग फील होता है। तो इसलिए मैं आपको ये नींबू चीनी का पाउडर बनाना सिखा रही हूँ। बहुत ही आसान है लेकिन बहुत ही काम आने वाली है। इसे आप स्टोर करके पूरे सालों साल रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम फाइन पाउडर पीस लिया है मैंने और देखने में कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो नींबू का पाउडर इस तरीके से हमें तैयार कर लेना है। अब इसे रखने के लिए ना हमें कोई सा भी कांच का या फिर प्लास्टिक का जार लेना है, एयर टाइट जार होना चाहिए, उसमें हम इसे भर के रख देंगे। इस तरीके से क्या होगा ना कि आपका सालों साल ये पाउडर ख़राब नहीं होगा और जब भी आपका दिल करे तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जार में देखिए भर के रख दिया है इस पाउडर को। तो जब भी आप इस पाउडर को निकालें ना, सूखे चम्मच से ही निकालें, इस तरीके से आपका जो पाउडर है कभी भी ख़राब नहीं होगा, इस बात का आपको ध्यान देना है। तो बढ़िया सा हमारा नींबू का पाउडर बनकर तैयार हो गया है। कैसा लग रहा है फ्रेंड्स देखने में ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। कहाँ से आप ये रेसिपी देख रहे हैं ये जानकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। तो चलिए इसका इस्तेमाल कैसे करना है देख लेते हैं। तो एक एक चम्मच हम ये पाउडर डालेंगे ग्लास में और इसके साथ मैंने कुछ पुदीने के पत्ते लिए हैं, उसे हम इस तरीके से हाथों से ही मैश कर लेंगे। इसका रस निकालना है। इस तरीके से रस जो है ना बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। गर्मी के मौसम में ना पुदीना ज़रूर खाना चाहिए, इससे रिफ्रेशिंग तो फील होता ही है, एकदम ठंडा ठंडा सा भी फीलिंग आती है इसको पीने से और डाइजेशन के लिए भी सही होता है। तो इधर मैंने दो दो बूंद पुदीने का रस डाल दिया है और कुछ पत्ते भी हमें इसमें डाल देने हैं ताकि लुक वाइज ये बहुत ज़्यादा बढ़िया लगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एकदम चिल्ड पानी। अगर आपको ठंडा पानी ज़्यादा नहीं पसंद है तो थोड़ा कम ठंडा भी ले सकते हैं। अच्छी तरीके से इसे मिला देते हैं और बढ़िया सा हमारा ये नींबू चीनी का शरबत बनकर तैयार हो गया है। बिल्कुल भी झंझट नहीं लगाना फ्रेंड्स इसे बनाने में। शरबत पीना तो किसको नहीं अच्छा लगता, लेकिन यही झंझट आ जाती है घंटों भर चीनी को घोलना, अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है। इस तरीके से अगर आप नींबू का पाउडर बनाकर रख देना तो फटाफट से एक चम्मच डालिए और ठंडे पानी में मिक्स कर कर पी लीजिए। यही शिकंजी बनानी हो ना तो इसके लिए भुना हुआ ज़ीरा, काला नमक मिक्स कर दें, बन जाएगी शिकंजी। तो जिस तरीके से आपको इसे यूज़ करना है ना उस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं टेस्ट करके आपको बताती हूँ कि कैसा बना है। हम्म, पी कर तो मज़ा आ गया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये शरबत बना है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स मेरे कहने पे एक बार प्लीज़। नींबू की चाय बनानी हो ना तो बस इस तरीके से नींबू का ये पाउडर डाल दीजिए, चीनी और पाउडर, थोड़ी सी चाय की पत्ती, बढ़िया सी हमारी ये चाय बनकर नींबू की तैयार हो जाएगी। बिल्कुल भी झंझट का कोई काम ही नहीं है। तो इस तरीके से आप फटाफट से नींबू का पाउडर बना सकते हैं। तो रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। चलिए अब हम नींबू के छिलके का यूज़ देख लेते हैं। तो यहाँ पे नींबू का जो छिलका है ना अच्छी तरीके से सूख गया है। सुखाने का मतलब है ना इसे बहुत ज़्यादा पपड़ी जैसा नहीं करना है, बस इतना सुखाना है ना कि इसके ऊपर का जो भी पानी है ना वो सूख जाए अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे मैंने एक कांच का जार लिया है, कांच का ही जार लेना है। इसमें हम सारे ये छिलके डाल देते हैं। और ये जो नींबू है जिसका हमने रस नहीं निकाला था इसे अभी हम रख देते हैं साइड में, और बाकी नींबू का रस जो निकाले हुए छिलके हैं ना उसे हम डाल देते हैं जार में। और जो हमने नींबू का रस नहीं निकाला था उसे हम इस तरीके से इसी में इसका रस निचोड़ देंगे। अच्छी तरीके से निचोड़ देना है और इसे भी इसमें हमें डाल देना है। तो सारे नींबू को ना इसी तरीके से इसका रस इसी में निकाल लेना है। तो चार मेरे पास नींबू थे, इस तरीके से मैंने इसमें रस अच्छी तरीके से निचोड़ लिया है। इस नींबू के छिलके से ना हम बहुत ही बढ़िया सा अचार बनाने वाले हैं जो कि हमारे डाइजेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा।
इसके साथ ही मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी भर के नमक लिया है। अगर ऐसे नापे ना तो चार से पाँच बड़े चम्मच नमक होगा। तो इस तरीके से हम चारों तरफ से नमक डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया हमारा नींबू का अचार बनकर तैयार होगा। तो थोड़ा सा नमक बच गया है, लगभग एक चम्मच जितना, तो इसे अभी हम अलग कर लेते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक छोटे चम्मच से भी कम तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। इससे जो है ना बहुत ही बढ़िया सा चटपटा, खट्टा और नमकीन सा फ्लेवर आएगा। अगर आप मिर्ची नहीं डालना चाहते हैं ना तो स्किप कर सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से बीच बीच में एक एक बार ना हम इसे उलटते पलटते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, तो एक हफ्ते के अंदर में ना हमारा नींबू का अचार बनकर तैयार होगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप फटाफट से नींबू के छिलके का भी उपयोग कर सकते हैं, बिल्कुल भी छिलका भी बर्बाद नहीं होगा। जैसे जैसे ये मेल्ट होगा ना हमारा नमक भी अच्छी तरीके से घुल जाएगा और इसका रस और भी ज़्यादा निकलेगा। बीच बीच में इसे हमें इस तरीके से मिक्स करते रहना है, हिलाते डुलाते रहना है। एक से डेढ़ हफ्ते में ना ये नींबू का अचार बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएगा और खाने लायक हो जाएगा। जैसे किसी को फीवर आ गया, फीवर से नहीं जुबान कड़वी कड़वी हो जाती है, कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, तो ये नींबू का अचार थोड़ा सा आप खिला दें उनको तो सच मानिए एक से दो बार आप उन्हें टेस्ट कराएंगे ना तो उनका जो स्वाद है ना फिर से आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया ये फॉर्मूला है, ज़रूर अपनाइएगा। नींबू के छिलके को बिल्कुल भी आप फेंकिएगा नहीं, बहुत ही बढ़िया होता है डाइजेशन के लिए। तो इस तरीके से नींबू के छिलके का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो बड़ी हो जाएगी, नहीं तो मैं आपको इसका रिजल्ट भी दिखाती। तो फ्रेंड्स आपको ये नींबू का पाउडर और नींबू के छिलके का अचार की रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। अगर अच्छी नहीं लगे ना तो डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन कीजिएगा ज़रूर, इससे मुझे पता चलेगा ना कि आपको ये रेसिपी पसंद आई है या नहीं आई है। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.